पूर्णिया सहर के नवरतन हाता में जीडी गुएनका टोडलर हाउस का शुबारब हुआ इस मौके पर मुख्य अतिति के रूप में पूर्णिया की डिप्टी मियर पलवी गुपताव जीडी गुएनका स्कूल के निदेशक प्यूस अगरवाल मौजूद रहे फिता काट कर जीडी गुएनका पले स्कूल का उधगाटन किया गया साथ ही संयुक तुरुप से अतितियों ने दीप पर जलिद भी किया डिप्टी मियर ने स्कूल के निदेशक राजीव सर को सुबकामनाय देते विए कहा कि बहुत खुसी की बात है कि पूर्णिया में जीडी गुएन को और भी आगे ले जाने वाला है हमारे फैमली में एक और नया मेंबर आज जूड गया है प्ले स्कूल खुल जाने से आसपास के छोटे बच्चों को उनके भविस के लिए सही मार्क दर्सन परदान करेगा उन्होंने कहा कि वे हमेसा जीडी गुएन का टोल्डेड हाउस क साथ है और हर परकार से मदद भी करेंगे वहीं स्कूल के निदे सक राजिव शर ने कहा है कि इनके स्कूल में अच्छे माहौल में छोटे बच्चों को गुनवत्ता पूर्णी शिक्षा परदान की जाएगी इसके लिए स्कूल में अनुबवी टीचर मौजूद रहेंगे झाल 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 हुआ के लिए इसकूल खोफ़ेंगे पैल ऐसे पूर्णी ऑज़र के लिए फॉनक्त अच्छी वात के पारदा यहां से त्यार होगा अगे चल करेंगे खोड़े बच्चे के लिए भी बहुत आसानी हो गए और यहां की पैरेंस के लिए बहुत अच्छी बात है कि उनको अपने बच्चे के लिए जादा परिशानी नहीं होगी, कि हाँ हुँनके लिए जीडी कोईनका प्रेस कूल है, और यही पोलना चाहोंगे, उनके तरक्टी इनके सिच्छे आगे बढ़े और पूनिया और तरक्य करें जी दी गुएन का कि वीजन को और आगे ले जाने वाला है और पूल मिला करके हमारे फैमिली में एक और नया मेंबर जूड़ गया है आसके जब कहते हैं कि घर में कोई बच्छा पाइदा होता तेक नया मेंबर तो ये एक नया चाप्तर घर में एक मेंबर बढ़े है और मुझे लगता इसके आने से इस आसपास की पूनिया की बच्छों को चोटे बच्छों को अपने भविशी के लिए काफी सही मागदासन प्रतान करेगा और जो गुनवत्ता जीदी गुएन का गुरूप की और नि दिखेंगे हम हमेशा साथ हैं हमारे याँ टीचर्स की ट्रेनिंग होती है उसमें यह यह भी हमारे टीचर प्रिंसिपल माडम जाएंगे जब भी हमारे इसे स्कूल के बच्छे चाहना चाहेंगे आना चाहेंगे स्कूल में फन के लिए एजुकेशन के लिए एक्स्ट्रोरेशन के लिए तभी भी आके जाएंगे को इश्यू नहीं अन्चीजों में और मुझे काफी कुछी होगी चीजों को साजा करने के लिए और काफी कुछी महसूस होगी कि बच्चों को हम भी कुछ सिखा पाएं इनके साथ सा तो बहुत शल्स वागज हम लोग उनुनियर डिपीस के कमborली साफना किया था तो काफी चार सलों से हम लोग ने चलाया को कुछंबस जीनगेलन का यहां पर बहुत अचा नाम था तो मैने सोचा कि टॉलर्ट हाउस में हम लोग सट कर मैं तो जुनियर डीपीस को हम लोग ने फेकलीट तो वह काफी अच्छे है और एक्सपरियंस भी है तो वह ही रहेंगी प्ले ग्रूप, नर्सड़ी, LKG, UKG, हमारे पास चार क्लास है अभी तक तो बहुत सपोर्ट मीला है और आने वाले समय में भी बहुत सपोर्ट मीलेगा तो क्योंकि एक परिसानी भी थी जब हम जुनियर DPS से स्टार्ट के तो तो DPS को कोई बड़ा सा ब्रांच नहीं था जिसने कारण क्या होता था था न कि बच्चे युके जी के बाद उनको थोड़ा सा परिसानी होती थी जी डी गुएन का यहां बहुत बड़ा सा ब्रांच भी है यहां से डिरेक्ट बच्चे वहां पर जा सकते और कापी बेनिफित भी मिलें के उनको पुर्णिया वालों के लिए एक उफार सौरूप जी डी गुएन का टॉटलर हाउस लेके हम लोग लोग आए हैं बहतर भव इन अच्च करेगी तबच्च कर देड्राइ भुएन के लिए सकते लिए उपधिय। for the children and for the prairies too. This message is that they are always welcome, they are treated like a family, it's like extension family amongst the children and for the parents also. They can give a visit and they can try the school and it is a new process of starting a new house so it will be easy for everyone to communicate and to be a part of our family most welcome everyone. Good to you all, thank you. My good name is Mrs. Shahan Chokhul. अब हर खबर पर होगी हमारी नज़र पल पल पदलती देश और दुनिया की हर खबर पाईए सीधा आपने मोबाईल पाई ऐसी ही खबरो के लिए करें सेट 24 लाइब को सब्सक्राइब साथ ही साथ दिये गए बेल आइकन को भी दबाएं थैंक्यू करें सेट 14 लाइब ि क disc कर दो स्ब्सक्राइब